Hello everyone, good morning. ये मॉर्निंग का टाइम है और देखिए भाई मैं मेरा जो काम है किचन वगैरह सब साफ़ कर ली हूँ, जो ज़रूरी बर्तन थे वो सब धो के रख ली हूँ और मैं सबसे पहले कुकर चढ़ा रही हूँ। तो इसमें मैं मूंग दाल और राहर दाल ये दोनों मिक्स करके मैं दाल चढ़ाऊँगी और मैं बना रही हूँ लौकी वाली दाल। इसकी मैं शायद रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर नहीं करी हूँ, बाद में फिर कभी शेयर कर दूँगी। तो अच्छे से दोनों दाल को धो के लौकी को कट करके और फिर अच्छे से धो धा के फिर मैं उसको चढ़ा दूँगी। ये देखिए ये है। और लौकी भी अपना अंदाज से डालना है, लौकी बहुत ज़्यादा डालने से दाल बहुत गाढ़ी बन जाती है, तो उसी हिसाब से लौकी डालना। और इसमें मैं मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ, सिर्फ मैं हल्दी डालूँगी और नमक डालूँगी। मतलब बॉईल करते समय जब कुकर में चढ़ाते हैं ना, और फिर इसमें हम अच्छी दो तीन सीटी बुला लेंगे तो उसके बाद फिर हमारी दाल बहुत अच्छे से हो जाएगी। तो ये देखिए मैं सब पूरा पूरी दाल तैयार करके गैस ऑन करके मैं कुकर चढ़ा दी हूँ। और मैं आटा भी ना पहले ही गूँथ के रख देती हूँ, जिससे कि जब रोटी बनाओ ना तो उसमें अच्छी सॉफ्ट और अच्छी रोटी बनती है। और मैं डेली के आटे में, डेली की रोटी में मैं नमक और अजवाइन डालती हूँ, क्या अच्छा डाइजेस्टिव भी होती है और टेस्टी भी हो जाती है। तो बस देखिए मैं आटा भी गूँथ के रख दी हूँ और उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा काम वाम निपटा के फिर खाना वाना बनाऊंगी। लेकिन फिर उसके बाद ना मैं कुछ भी शूट नहीं कर पाई, ये करके मैं गई हूँ और दूसरे बाकी काम दिखे हैं तो सब करके मैं पूजा पाठ करने लगी हूँ। उसके बाद फिर मैं जब आई हूँ तो मैं मार्केट गई थी, तो ये मूंगफली है, आप लोग सब जानते होंगे। तो मूंगफली मेरे को इस सीज़न में आती है, बहुत जगह दिखती है। तो मैं गई थी मार्केट, तो मैं मूंगफली लेके आई और बहुत अच्छी, मतलब भरे भरे दाने हैं और बहुत अच्छी। तो उसको फिर मैं लेके आई, मैंने चलिए आप लोगों को बताती हूँ। अलग से मूंगफली जब हम लेके खाते हैं ना उसमें मज़ा नहीं आता है, लेकिन इस टाइप की एक अच्छी है, देखिए कितने अच्छे दाने हैं। जितने भी जितनी भी मूंगफली है ना बहुत अच्छे भरे भरे दाने हैं। तो फिर इसको मैं ले आई हूँ, जितना हमको जैसे जो पूरी तो एक साथ नहीं भूंजती हूँ अभी, तो कढ़ाई में अपना थोड़ी थोड़ी। अब इसमें लोग जो भूंजने वाले तो क्या रेत और नमक क्या क्या डाल के भूंजते हैं, वो अपन तो नहीं करते हैं, तो सिंपल कढ़ाई में और इसको अच्छे से मैं भूंज लेती हूँ। बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी लगती है, मतलब पूरी अच्छे से भूंज भी नहीं पाती है और कच्ची भी नहीं रहती। इसका जो टेस्ट रहता है ना, इसका जो टेस्ट रहता है ना वो मैं आपको बता नहीं सकती, लेकिन बहुत ही अच्छा टेस्ट रहता है। और वही शाम का टाइम है तो बीच बीच में चाय भी बनती जा रही है, मतलब एक तरफ मैं फली भूंज रही हूँ और एक तरफ मेरी चाय बनती जा रही है।
तो ये देखिए यहाँ पे चाय भी मेरी बन गई है और फली भी एक तरह से भूंजी गई है अच्छे से। और चूँकि वहीं पे खड़े खड़े चाय बना रही हूँ और अपना फली भूंज रहे हैं तो ये देखिए चाय मेरी और अच्छे से काफ़ी देर खौली है। तो ये लीजिए चाय बन गई है, आप लोग भी चाय पी लीजिए और बताइए चाय कैसी बनी है। बहुत अच्छे से देर तक खौलाई हूँ और इधर पे मेरी फली भी भुन जाएगी अब क्योंकि उतने टाइम में हो चुका था सब काम, है ना। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी टेस्टी लगती है। उसके बाद फिर मैं कुछ भी शूट नहीं कर पाई और फिर ये वही रात का समय करीब सात बजे का, तो मेरी नंद और उनकी बेटी आए थे। तो बस बैठे बैठे हम लोग बातें कर रहे थे। तो मैं बोली चलिए नाश्ता में पोहा बना लेते हो, पोहा तो हैवी हो जाता है, फिर डिनर में तो कुछ बना नहीं, तो बस वही पोहा बनाई मैं, पोहा बना के चाय बना के उन लोगों को दी और बैठ के हम लोग फिर खूब देर तक खूब सारी बातें करते रहते। और फिर नाश्ता वाश्ता करने के बाद जब नंद लोग चले गए तो मेरे को याद आया कि दोपहर में मैं जब मार्केट गई थी तो ये हाथी लेके आई हूँ और ये हाथी कच्ची मिट्टी का कच्ची मिट्टी का है। और हम लोगों के यहाँ जो अभी ट्वेंटी एट को महालक्ष्मी व्रत की, व्रत करते हैं, उसकी पूजा होती है। और जो लोग एमपी से होंगे शायद उन लोग अच्छे से जानते होंगे कि पितृपक्ष की अष्टमी तिथि को ये पूजा होती है और ये पूजा शाम को होती है, वही पाँच छः बजे तक होती है गोधूली बेला में। तो बस उसीलिए मैं अब हाथी वाथी बनाना तो देखिए आता नहीं है, जम नहीं पाता है, तो फिर मैं अपना गई थी मार्केट, वहाँ से मैं ये हाथी लेके आई हूँ। तो बोली चलिए आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए छोटे से हैं, बहुत अच्छे हैं। और इनको क्या आ, इनके ऊपर लक्ष्मी जी को बैठाएंगे, मतलब इनकी पीठ पे लक्ष्मी जी को यहाँ पे यहाँ पे बैठाएंगे लक्ष्मी जी को। और उसके बाद फिर इनकी पूरी लक्ष्मी जी की और इनकी पूजा करेंगे। तो इस तरह से हमारी पूजा होगी। मैं मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दोपहर में खाना वाना सब हुआ मेरा, मैं आपको थोड़ा बहुत ही दिखा पाई थी पूरा, क्योंकि मैं कोई लंच वगैरह शेयर नहीं कर रही थी, मैं सिर्फ अपना रूटीन दिखा रही थी। तो उसके बाद मैं कुछ भी कुछ भी शूट नहीं कर पाई। मतलब मैंने आप लोगों को दिखाया था ना कि दाल चढ़ाई हूँ और फिर फ्राई भी मैं शायद नहीं दिखा पाई हूँ। और उसके बाद फिर मैं पूजा पाठ वगैरह करके अपना जो रूटीन है वो अपना पूरा करी, शूट में कुछ भी नहीं कर पाई। उसके बाद मैं थोड़ा सा मार्केट चली गई और वहाँ से जो मैंने आप लोगों को दिखाया ना हाथी, वो लेके आई हूँ, क्योंकि हम लोगों के यहाँ पितृपक्ष में अष्टमी के दिन महालक्ष्मी व्रत की पूजा होती है। उसमें हाथी में लक्ष्मी जी को बैठा के पूजा की जाती है, तो इसीलिए मैं हाथी खरीद के लाई हूँ। ट्वेंटी एट को महालक्ष्मी जी की पूजा होगी, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी वो, है ना। और फिर उसके बाद फिर मेरी नंद और उनकी बेटी आ गई थी, तो बस उसमें थोड़ा सा बातचीत करने में हो गया और फिर मैं कुछ भी शेयर नहीं कर पाई, शूट भी नहीं कर पाई। और उसके बाद फिर बस तो मेरा यही यही था दिन भर का रूटीन। तो आप लोगों ने देखा मेरी आज की वीडियो बस यहीं तक थी। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके बताइए और शेयर कीजिए अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में। और जो भी मेरे चैनल पर आज नए आए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए, जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाएंगी। तो ठीक है, चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।